कि जनता क्या कपड़ा पहने, क्या खाए, क्या पिए, ये तय करना सरकार का काम नहीं है। शराब पीना अगर गलत बात है तो उसके लिए परिवार के लोग हैं डांटने डपटने के लिए, समाज के लोग। सरकार इसमें कानून बना करके चाहे कि हम रोक देंगे तो रुकने वाली चीज़ नहीं है, और यही हुआ है। कह दे भाई कि हम नहीं हटाई, शराबबंदी कानून खत्म नहीं कीजिएगा तो हम गठबंधन छोड़ देंगे, दो दिन कह के देखे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live और मैं हूं हमजा अब्बास। देखिए, Bihar में जो सियासी हलचल है वो काफ़ी परेशान करने वाली है। आपको बता दें कि एनडीए की सरकार तो बन गई है, लेकिन उसको लेकर के जो कयास लगाए जा रहे हैं, कहा यह जा रहा है कि एनडीए में जेडीयू और बीजेपी चाहती है विधानसभा भंग करा देना और बीच में ही लोकसभा और विधानसभा के चुनाव जो है वो साथ में कराना। इन तमाम मामलों पर हमारे साथ बात करने के लिए सीपीआई एमएल के सीनियर लीडर और एमएलए संदीप सौरभ हैं। कैसे देखते हैं सर इन बातों को? कहा जा रहा है कि बीच में चुनाव दोनों को साथ में होगा।
अब देखिए, हम लोग को तो इस तरह की कोई जानकारी नहीं है, मीडिया के माध्यम से ही सुन रहे थे कि जदयू जदयू के विधायक भी नहीं बल्कि खुद नीतीश कुमार जी चाहते हैं कि दोनों चुनाव साथ हो जाए। तो ये हमें लगता नहीं कि ये होगा, क्योंकि अभी एमएलसी का चुनाव होना है इक्कीस तारीख को और खुद ही नीतीश कुमार जी एमएलसी हैं, तो उनको अपनी सीट भी रिन्यूअल करवाना है। और 21 तारीख को अगर एमएलसी का चुनाव होगा तो उससे पहले तो लोकसभा का अधिसूचना आ जाएगी। तो जब लोकसभा का अधिसूचना जारी हो जाएगा तो कैसे कोई सरकार चाहेगी कि हम विधानसभा भंग कर दें। तो विधानसभा भंग करने की गुंजाइश मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है नहीं होने वाली है।
कहा यह जा रहा है सर कि जो मौजूदा सरकार है उसमें मंत्रिमंडल का जो विस्तार है इसी सब वजहों से नहीं हो रहा है सर।
देखिए, अब इसकी वजह से नहीं हो रहा है या कैसे हो रहा है, क्योंकि ये तो सरकार दो अलग-अलग तरह के पार्टियां हैं और उनका एक बेमेल गठबंधन है। कोई नेचुरल गठबंधन Bihar में नहीं है जदयू और बीजेपी का। जदयू के अधिकांश जो लीडर हैं वो बीजेपी के साथ जाना नहीं चाहते थे, ये सच्चाई है। पिछले दिनों जब इन लोगों ने तोड़फोड़ करने की कोशिश की और सरकार पलट दिया, तो उस समय ही जदयू के अधिकांश जो विधायक थे वो नाराज़ थे इस बात से। और कहिए कि ये Bihar में पहली बार हुआ कि विधायकों को एसपी, डीएसपी ये लोग माने बंदूक के इशारे पर उनको बैठा करके भाजपा को वोट करवाया गया। इससे पहले ऐसे नहीं होता था। तो ये तो ज़बरदस्ती की सरकार चल रही है, अब देखिए क्या होता है इसमें।
एनडीए के ही घटक दल हैं जीतन राम मांझी, जो कि कह रहे हैं कि अगर लोकसभा में उनको 40 में से 20 सीट्स आती है तो शराबबंदी का जो कानून है उसको रफा दफा करवा देंगे।
अब जीतन राम मांझी कुछ भी कहते हैं, अब जीतन राम मांझी को बीस सीट कहाँ से आ जाएगी?
बीस सीट पर लड़ेंगे कि बीस सीट ले आएँगे? जीतन राम मांझी अपना है, बोलते हैं। देखिए, शराबबंदी कानून तो मैं भी नहीं चाहता हूँ कि ये कानून ठीक है, मैं नहीं मानता हूँ कि ठीक है, और कई कारण इसके हैं। एक तो कारण ये है कि इसके जो शिकार हो रहे हैं वो सब ज़्यादातर गरीब लोग हैं, दलित लोग हैं। लेकिन इससे अलग मेरा ये भी मानना है कि किसी सरकार की का ये काम नहीं है कि जनता क्या कपड़ा पहने, क्या खाए, क्या पिए, ये तय करना सरकार का काम नहीं है। शराब पीना अगर गलत बात है तो उसके लिए परिवार के लोग हैं डांटने डपटने के लिए, समाज के लोग हैं। सरकार इसमें कानून बना करके चाहे कि हम रोक देंगे तो रुकने वाली चीज़ नहीं है, और यही हुआ है। इसलिए जीतन राम मांझी क्या करें वो उससे मेरा मतलब नहीं है, लेकिन शराबबंदी कानून को मैं ठीक कानून नहीं मानता हूँ।
मांझी जी बार बार अलग थे तब भी शराबबंदी पे उन्होंने सवाल उठाया, साथ आए तब भी शराबबंदी को लेकर के कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को इस पे अड़ियल तौर पे अड़े नहीं रहना चाहिए, इस कानून को हटा देना चाहिए।
तो मांझी कह दे भाई कि हम नहीं हटाए, शराबबंदी कानून खत्म नहीं कीजिएगा तो हम गठबंधन छोड़ देंगे, दो दिन कह के देखे तो बस बयान देना है, बयान देने में क्या जाता है। क्लियर कट पोजीशन लेकर के देखें वो। अभी आप देखिए कि Bihar विधानसभा के अंदर पिछले दिनों जिस तरीके से नीतीश कुमार जी ने उनका अपमान किया था और जितना ज़्यादा अपमान किया था, दो दिन में सब मामला सॉर्ट आउट हो गया उनका। दो दिन में फिर वही हो गया कि मोदी जी के इशारे पर चलेंगे, मोदी जी ने कह दिया कि नीतीश जी के साथ रहना है तो रहेंगे। तो इस तरह के नेता नेता जो हैं वो सिर्फ अवसरवाद उनके विचारधारा में होता है और कुछ नहीं होता है। तो मांझी जी पर ज़्यादा हम क्या कहें।
सम्राट चौधरी ने बयान दिया है, कहा है कि अति पिछड़ों का रावण जो है वो गठबंधन रहा है, खासकर आरजेडी रही है।
नहीं, अति पिछड़ों का रावण या बल्कि कहिए कि पूरे Bihar का अगर रावण कोई है तो बीजेपी है। अति पिछड़ा समुदाय जो है उसको उसका हक अधिकार मिले, इसके लिए महागठबंधन की सरकार ने प्रयास किया और यहाँ पर जाति गणना हुआ। जाति गणना के बाद जिनकी जितनी संख्या है उसको पब्लिक में लाया गया और उस लिहाज से सबका आरक्षण बढ़ाया गया। अति पिछड़ी जातियों का भी आरक्षण बढ़ा, पिछड़े वर्ग का भी आरक्षण बढ़ा, तो ये तो अच्छी बात है। अति पिछड़ा समुदाय इस बात से खुश है कि कोई तो एक ऐसी सरकार आई Bihar के अंदर जिसने उनके प्रतिनिधित्व के मामले को समझा, गंभीरता को समझा और उन आरक्षण के दायरा को बढ़ाया। तो ये तो महागठबंधन की सरकार ने किया है। अब सम्राट चौधरी बीजेपी में हैं तो बीजेपी अगर इतना ही अति पिछड़ों का हिमायती है तो पूरे देश में इनको चाहिए कि भाई हम जातिगत जनगणना करवा दें और अति पिछड़ी जातियों की संख्या गिनती कर लें, उसको बढ़ा दें। तो वहाँ तो इनकी जबान खुलती नहीं है मोदी और अमित शाह के सामने। अब Bihar में डीलिंग पैतरा करना है तो कर देते हैं।
आखिरी सवाल सर, के के पाठक को लेकर के जो बवाल चल रहा है सर, कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के भी फरमानों को वो दरगुजर कर दे रहे हैं, ताक पे रख दे रहे हैं।
वही हुआ है, सही बात है। ये कहा नहीं जा रहा है, बल्कि पूरे Bihar ने देखा कि सदन के अंदर दो दिन मुख्यमंत्री ने और तीसरे दिन वहाँ पे संसदीय कार्य मंत्री और शिक्षा मंत्री ने कहा कि विद्यालय की जो टाइमिंग होगी वो 10 से 4 होगी। इसके बावजूद अपर मुख्य सचिव के के पाठक इस बात पर अड़े रहे कि नहीं, हम 9 से 5 ही करेंगे, और 9 से 5 का ही लेटर जारी हुआ तीन दिन होने के बावजूद। अब कुछ लोग बता रहे थे कि कल उन्होंने कहीं पे मीडिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भले मान लिया कि नहीं भाई ठीक है 10 से 4 चलाएंगे, लेकिन आदेश अभी तक जो है वो वही है 9 से 5 का। और तीन दिन घोषणा होने के बाद भोजपुर के एक स्कूल में पाँच छः शिक्षकों पर इस बात के लिए कार्रवाई हो गई कि आप नौ बज के पाँच मिनट में स्कूल क्यों नहीं पहुंचे हुए थे, तो आपका पेमेंट में कटौती किया जाता है। तो ये तो स्थिति Bihar की है। तो सरकार का इकबाल इतना कमज़ोर हो गया है, या कहिए कि इसमें कोई बीजेपी गेम कर रही है। बीजेपी हो सकता है कि इस, इस बात को स्थापित करने के लिए कि नीतीश कुमार जी का कोई ग्रिप नहीं बचा है Bihar के अंदर, एक अधिकारी उनकी बात नहीं सुनेगा, बीजेपी बढ़ावा दे रहा है के के पाठक को, ये भी हो सकता है। लेकिन इतना ज़रूर है कि सदन के अंदर तीन तीन दिन लगातार घोषणा के बावजूद अगर कोई अधिकारी बात नहीं सुन रहा है तो इसका एक बुरा मैसेज पूरे Bihar में है और ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है।
चुनाव के बेहद नज़दीक आ गए हैं हम लोग सर, आप लोग की कैसी तैयारी और गठबंधन कैसे पैमाने पर जो है लोगों के बीच में जाएगा?
देखिए, अभी सब लोग, हम लोग तैयारी, चुनाव के तैयारी में हैं और खुद जनता तैयारी में है। जनता ने पिछले दस सालों में जो झेला मोदी के राजकाज में, जनता महसूस कर रही है कि ये जो सरकार है नरेंद्र मोदी की, ये झूठ पर और जुमलों पर टिकी हुई सरकार है, सिर्फ साजिश करती है। और अभी दो महत्वपूर्ण फैसले जो आए हैं, जैसे आपने देखा कि चंडीगढ़ में जो मेयर का चुनाव हुआ है उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, और भले ही मोदी सरकार के जो अपने चुनिंदा मीडिया घराने हैं वो लोग इस तरह की खबरों को जनता में नहीं आने देते हैं, लेकिन अब सोशल मीडिया का ज़माना है, तो सोशल मीडिया के माध्यम से पूरे देश के लोगों ने देखा, Bihar की जनता ने देखा कि किस तरीके से भाजपा चुनाव जीतती है, कैसे ये लोग गोलमोल करते हैं। तो 36 वोट को गिनने में अगर 8 वोट की गड़बड़ी ये लोग कर दिए तो आप समझ लीजिए कि लोकसभा का चुनाव में करोड़ों का वोटिंग होगा तो कितना वोट ये लोग गड़बड़ कर सकता है। तो इसलिए जनता इस बार तैयार है, क्योंकि जनता को यह एहसास हो रहा है कि इसमें तो लोकतंत्र खतरे में जा रहा है। अगर चुनाव की प्रक्रिया ही निष्पक्ष नहीं रहेगी तो जनता कहीं वोट दे उससे क्या फर्क पड़ जाएगा। तो इसलिए जनता की तैयारी है, महागठबंधन की तैयारी है। और तीन तारीख को पटना में जो विश्वास रैली है, जन विश्वास रैली, उस रैली के तुरंत बाद महागठबंधन की बैठक होगी और सीटें फाइनल हो जाएंगी और सब लोग चुनाव की तैयारी में लग जाएंगे, क्योंकि इस बार देश को और संविधान को बचाना है।
ये थे हमारे साथ सीपीआईएमएल के सीनियर लीडर और एमएलए संदीप सौरभ, जो कि साफ तौर पे कह रहे थे कि Bihar में कोई विधानसभा चुनाव या लोकसभा चुनाव एक साथ नहीं होने वाला है, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो कि खुद एमएलसी कोटे से आते हैं वो नहीं चाहेंगे कि बीच में ही चुनाव हो, जिस वजह से उनकी पोजीशन जो है वो कमज़ोर हो। और साथ ही साथ आने वाले लोकसभा को भी इन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में जनता भी तैयार है पूरे तरीके से, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है चंडीगढ़ में मेयर के इलेक्शन पर, उस पर साफ तौर पर दिखाया है कि कैसे लोकतंत्र की हत्या की गई है और इस बार लोकसभा में जो है वो जनता जो है पूरी तरीके से तैयार है लोकतंत्र को जिताने के लिए और आवाम की हुकूमत बनाने के लिए। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Bharat Live. शुक्रिया।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।